नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। महाराष्ट्र बीजेपी की सांसद और गोपीनाथ मुंडे की बेटी प्रीतम मुंडे पहलवानों के सपोर्ट में आ गई हैं। उन्होंने गुरुवार को मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि सांसद के तौर पर ही नहीं बल्कि एक महिला के तौर पर भी मेरी उन महिला खिलाड़ियों में दिलचस्पी है। उन्होंने कहा कि जब इस तरह के आरोप लगे हैं तो इसकी समय से जांच होनी चाहिए थी, सच सामने आना चाहिए था। साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार की तरफ से किसी ने भी उन महिला खिलाड़ियों से संपर्क करना ठीक नहीं समझा, जो होना चाहिए था। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी भी बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ मोर्चा खोलने वाले पहलवानों के पक्ष में आ गई हैं। रेसलर्स के सपोर्ट में ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल congress ने कोलकाता की सड़कों पर पैदल मार्च किया। इसमें ममता बनर्जी भी शामिल हुई। इस मार्च के साथ ही ममता बनर्जी ने सड़कों पर उतरकर मार्च निकालने वाली पहली सीएम बन गई हैं। इस दौरान उन्होंने कहा कि bjp नेता होने के कारण आरोपी की गिरफ्तारी नहीं की जा रही है। यह देश के लिए शर्म की बात है। पहलवान हरिद्वार गए लेकिन दोषी की गिरफ्तारी नहीं हुई। गिरफ्तारी की मांग को लेकर हमारा धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। हमें अपने खिलाड़ियों पर गर्व है। हमने आने वाले दिनों में विरोध जारी रखने का फैसला किया है। हमने उनसे बात की है। हमारी टीम उनका समर्थन करने वहां जाएगी। पहलवानों को न्याय दिलाने की मांग को लेकर टीएमसी कल कैंडल मार्च निकालेगी। वहीं महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना प्रमुख raj thackeray भी पहलवानों के समर्थन में आ गए हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर महिला पहलवानों की मांग पर ध्यान देने की अपील की है। raj thackeray ने पत्र में कहा है कि जिन महिला पहलवानों को हम गर्व से अपने देश की बेटियां कहते हैं, जिनकी मेहनत से देश को कुश्ती के खेल में कई पदक मिले हैं, वो गुहार लगा रही हैं। raj thackeray ने आगे कहा है कि महिला पहलवानों ने भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है। पीड़ित केवल सरकार से एक आश्वासन की मांग कर रहे हैं। उनकी इस लड़ाई में किसी भी बाहुबली के दबाव में बिना उन्हें न्याय मिलना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि ऐसा कोई काम दोबारा नहीं होगा जैसा 28 मार्च को हुआ। पीएम मोदी उनकी बात सुनेंगे और उन्हें न्याय दिलाएंगे। इस मामले में यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने मंगलवार को कहा है कि अगर 45 दिनों के अंदर भारतीय कुश्ती महासंघ के चुनाव नहीं होते हैं तो डब्ल्यूएफआई को आगे के मैच के लिए सस्पेंड किया जा सकता है। यूडब्ल्यूडब्ल्यू की धमकी इसलिए भी अहमियत रखती है क्योंकि अगर डब्ल्यूएफआई को सस्पेंड कर दिया जाता है तो भारतीय एथलीट को आगे के सभी मैच में न्यूट्रल झंडे के साथ खेलने होंगे, यानी कोई भी खिलाड़ी भारतीय ध्वज के साथ अंतर्राष्ट्रीय कुश्ती के मैच में भाग नहीं ले पाएगा।